एंडी गठ बंधन अभी जन्म ही लिया है और इसके नो नेता है, नो नीती है, नो नीयत साफ है, सब प्रधान मंत्री पद के दाविदार है और आईसी महत्वा कांचा देश की जनता इन बनसबादियों, बनस्ताचारियों को देख रही है नमस्कार आप देख रहे हैं एक न्यूस 24 और मैं हूँ स्वाती आपके साथ विपक्षी गठ बंधन इंडिया की चौथी बैठक आज दिल्ली में होने वाली है, ये बैठक दो फर तीन बजे शुरू होगी वहीं विपक्षी गठ बंधन की इस चौथी बैठक को लेकर बीजेपी लगातार विपक्षी गठ बंधन इंडिया पर हमलावर बनी हुई है इसी बीच अब नेता प्रतिपक्ष विजे कुमार सिन्हा का प्रतिक्रिया सामने आया है, खबर को विस्तार से जारेंगे उससे पहले इस रिपोर्ट में सुनिये कि विपक्षी गट बंधन इंडिया की चौथी बैठक को लेकर नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा क्या कुछ कह रहे हैं आज इंडिया गट बंधन की हो रही बैठक पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए बिहार विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि इंडिया गट बंधन अभी जन्म ही नहीं लिया है और इसके ना नेता है ना नीती है और ना ही नियत साफ है सभी का अपना-पना स्वार्थ और महत्वकांशा है और ये लोग अपनी अपनी विस्तार के लिए लगे हुए हैं कॉंग्रेस अपनी विस्तार में लगी किये और इसलिए सफल नहीं होने देगी साथी बता दे कि विपक्षी गट बंधन इंडिया लोकसभाद चुनाओ को लेकर अक्टिव मोड में आ गया है पाच राज्यों के विधान सभाद चुनाओ के बाद इंडिया गट बंधन की ये पहली बैठक है बैठक के लिए पक् बैठक है विपक्षी निताओं की पहली बैठक बिहार की राजधानी पटना में हुई थी इस बैठक में 2024 का लोकसभाद चुनाओ साथ लडने की सहमती बनी थी नितिश कुमार की मेजबानी में हुई पटना मिटिंग के बाद बैंगलूरू में दूसरी बैठक हुई कॉं की 19 दिसंबर को राजधानी दिल्ली में होने जा रही है लोकसभाद चुनाओ में अब महज कुछ महीने ही सेस बचे हैं ऐसे में इंडिया गटबंधन की दिल्ली में बैठक क्या होगा इसे लेकर गटबंधन की ओर से अधिकारिक तौर पर एजंडे की जानकारी सामने नही जा रही ये बैठक कई मायनों में महत्वपूर्ण मानी जा रही है तो आपने सुना नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा को जिन होने विपक्षी गटबंधन इंडिया की आज चौथी बैठक जोकी राजधानी दिल्ली में हो रही है इस पर उन्होंने अपनी प्रति कानशा के लिए शामिल है फिलाल इस वक्त की कबर में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें साथ ही हमारी यूटुब चैनल एक न्यूज 24 को सब्सक्राइब कर ले यदि आप हमें फेसूप कर देख पा रहे है तो हमारे फेसूप पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ धन्यवाद